Dear customer, hold has been place on your A C C. और ये मेरे तीन चार account में ऑलरेडी लग चुका है। फिर भी मैंने काफ़ी कोशिश की उनको अनहोल्ड कराने की, लेकिन अभी तक मैं काफ़ी टाइम बैंक भी जा चुका हूँ, मैं पुलिस स्टेशन भी चला गया, मैंने साइबर वालों से भी बात कर ली, लेकिन कोई सुनने के लिए तैयार ही नहीं है कि आखिर पी टू पी होता क्या है। आधा से ज़्यादा लोगों को तो यही पता नहीं है कि मतलब ये हम लोग करते क्यों हैं पी टू पी ट्रेडिंग। तो अभी उनको समझाने में मैं काफ़ी टाइम वेस्ट कर चुका हूँ, लेकिन जब तक मुझे पता है कि वो लोग कुछ नहीं कर सकते, बैंक वाले भी कुछ नहीं करते हैं, बस हम कर रहे हैं कर रहे हैं बोल के आप लोगों को ऐसे टालते रहेंगे। तो सिंपली आप लोगों को अगर कोई जिससे जिसने आपके ख़िलाफ़ complaint किया, अगर वो आपकी बात मान लेता है तो आप लोगों को सिंपली करना क्या है, उसको कहना है कि अगर उसकी complaint cyber crime में हुई है तो आप लोगों को सिंपली उसको कहना है कि उसको यहाँ पे जाके आपको simply cyber portal search मार के यहाँ पे आप लोगों को ये cyber portal का एक वेबसाइट आ जाएगी। तो इसमें आप लोगों को दिख रहा होगा उसकी कंप्लेन यहाँ registered हुई होगी, या फिर आप लोगों को कंप्लेन करनी होगी तो सब चीज़ के लिए आप लोगों को यहीं आना पड़ेगा। अगर बैंक आपकी बात नहीं सुन रहा है तो आप लोग यहाँ पे जो cyber crime है उसके ख़िलाफ़ जो भी आपका नज़दीकी पुलिस स्टेशन है वहाँ से आप लोग इसको केस को आगे बढ़ा सकते हैं। जो cyber portal होता है उधर से मैंने भी ऑलरेडी किया है। तो मैं अपनी कंप्लेंट जैसे करने के लिए यहाँ पे ये ट्रैक का ऑप्शन है और यहाँ पे ये जो cyber crime का है, इधर आप जो आपको सिंपली यहाँ पे जाके आप लोगों को ये फाइल complaint पे क्लिक करना है। तो मेरी तो ऑलरेडी है, तो यहाँ पे जाके आप लोगों को यहाँ पे दिखा देगा कि यहाँ पे आप लोगों के साथ क्या हुआ है। आप लोगों को यहाँ पे अपना स्टेट, अपना आईडी आईडी आप लोगों को अपना ईमेल डाल देना है और यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल देना है। एक ओटीपी आएगा और ओटीपी से आप लोगों का यहाँ पे registered हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों को वहाँ पे सारी डिटेल लिखनी है, यूपीआई से हुआ है या बैंक नेट बैंकिंग से हुआ है वो सेलेक्ट करके आप लोगों को पूरा डिस्क्रिप्शन वहाँ पे लिखा रहेगा, वहाँ पे आप लोगों को सब कुछ लिख देना है कि क्या क्या करना है। और अगर आप लोगों को यहाँ पे मतलब अगर वो जो है जिसने complaint किया है अगर वो विड्रॉल करने के लिए complaint रेडी हो जाते हैं तो आप लोगों को सिंपली उसको यहाँ पे ये जो वहाँ पे उसका आईडी नंबर डालने का है, ये सबमिट करने का है, तो उसका ये लॉगिन हो जाएगा और सिंपली वहाँ पे complaint विड्रॉल का ऑप्शन आ जाएगा नीचे। तो आप लोग वहाँ पे से complaint विड्रॉल कर सकते हैं। और अगर आप लोगों को साइबर का ईमेल आईडी मिल जाता है तो सिंपली आप लोगों को क्या करना है कि उसमें एक बार ही अपना जो भी आपसे के साथ हुआ है पी टू पी में कितने अमाउंट का आपने बी टी सी दिया है वो सब लिखने के बाद आप लोगों को वहाँ पे स्क्रीनशॉट अटैच करके वो साइबर पोर्ट, वो cyber crime जिन्होंने आप ये hold लगवाया है, उनको आप सिंपली ये भेज सकते हैं, मेल कर सकते हैं। मेल आईडी आपको बैंक से थ्रू मिल जाएगी। आप लोग चाहे तो उनका नंबर लेके उनसे बात भी कर सकते हैं, मैंने ऑलरेडी की है। लेकिन ज़्यादातर मैंने यही देखा कि वो कहते हैं कि यहाँ आओ, तो हम वहाँ तो जा नहीं सकते, इसलिए आप लोगों को सिंपली यहाँ पोर्टल पे आके यहाँ पे complaint registered करनी होगी। और इसी, फिर इसके बाद ये होगा कि आपका जो ये cyber crime का ऑफिस नज़दीक पड़ेगा वो आपका केस को देखेंगे और वो उनसे कोऑर्डिनेट करेंगे। अगर उनको सही लगेगा तो वो वहाँ से आपका डॉक्यूमेंट्स जो भी प्रूफ प्रूफ है वो सब फॉरवर्ड कर देंगे। शायद इससे आपका कंप्लेंट जो है विड्रॉल हो जाएगा, लेकिन इस प्रोसेस में काफ़ी टाइम लगने वाला है। आप लोग ये सोचें कि दो से तीन मंथ तो आप लोगों का लगेगा लगेगा। मेरा ऑलरेडी प्रोसेसिंग में है, मेरी complaint विड्रॉल हो चुकी है, मैंने बैंक से भी बात की है, लेकिन अभी बैंक ने भी इसका जो प्रूफ था वो ऑलरेडी भेज दिया है। तो अगर आप लोगों का भी जो जिसने कंप्लेंट किया है, अगर वो complaint विड्रॉल करने के लिए या वो समझ गया है कि वो आपकी गलती नहीं है, तो आप लोग सिंपली उससे एक एप्लीकेशन लिखवा के बैंक के थ्रू cyber crime में जो cyber portal है वहाँ या फिर साइबर जहाँ से भी आपकी कंप्लेंट मतलब hold लगवाया गया है उधर वो जैसे ही फॉरवर्ड करेंगे तो शायद आपकी complaint विड्रॉल हो जाएगी। तो अगर आप सो इस बारे में मेरा जैसे account ऑन hold होता है तो मैं आप लोगों को ज़रूर शेयर करूँगा कि कैसे मेरा account ऑन hold हुआ है, मैंने क्या क्या किया है। मैंने ऑलरेडी काफ़ी चीज़ें आप लोगों को बता दी है। तो ठीक है, फिलहाल मिलते हैं अगली वीडियो में।